हेलो एवरीवन, आज है शनिवार 15 अप्रैल 2023 और इस वीडियो में बात करेंगे ADANI PORTS के शेयर के बारे में। शेयर छह सौ इकसठ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये शेयर कहां तक जा सकता है, किस टारगेट तक जा सकता है, क्या सपोर्ट है इस शेयर के लिए, कंपनी को लेकर किस तरह की खबरें हैं और ADANI GROUP में क्या-क्या चल रहा है। तो वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स, वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। ADANI PORTS की अगर बात की जाए तो कंपनी दिसंबर क्वार्टर में प्रॉफिट के फ्रंट पे चूक गई थी। 1316 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, जबकि सितंबर क्वार्टर में 1677 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। तो प्रॉफिट के फ्रंट पे एक डाउनसाइड जरूर देखने को मिला है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ये कमी देखने को मिलती है क्योंकि 1567 करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट ईयर दिसंबर क्वार्टर में। तो थोड़ा सा कंपनी चूक गई थी प्रॉफिट के फ्रंट पे। वहीं रेवेन्यू कंपनी का ठीक ठाक था, 4786 करोड़ का रेवेन्यू था दिसंबर क्वार्टर में, जो एक साल पहले 4072 करोड़ का था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रेवेन्यू में एक जंप है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे जरूर कमी है क्योंकि सितंबर क्वार्टर में 5211 करोड़ का रेवेन्यू था। तो कंपनी के रिजल्ट्स ओवरऑल अच्छे थे और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। अगर मैं बात करूं तो ADANI GROUP में रिटेल इन्वेस्टर्स खूब परचेजिंग कर रहे हैं। मैं आपको मार्च एंडिंग का फिगर दिखा रहा हूं और ADANI GROUP के ज्यादातर शेयर्स में रिटेल इन्वेस्टर्स ने खरीदा है। अगर बात की जाए तो अदानी एंटरप्राइज में जहां होल्डिंग 1.86% की थी वो अब बढ़ के 3.41% की हो गई है रिटेल इन्वेस्टर्स की। ADANI PORTS में भी हिस्सेदारी बढ़ी है 2.86% से 4.1% की। तो रिटेल इन्वेस्टर्स का भरोसा फिर से ADANI GROUP के शेयर्स में लौट के आया है और ज्यादातर ADANI GROUP की कंपनीज में रिटेल इन्वेस्टर्स ने खूब खरीदारी की है पिछले 3 महीनों में। तो हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट आने के बाद से जो कोहराम मचा था उसका फायदा रिटेल इन्वेस्टर्स ने उठाया है और अच्छी खासी खरीदारी की है ADANI GROUP के शेयर्स में। वहीं एलआईसी ने फिर से स्टेक बढ़ाया है ADANI GROUP के कंपनीज में, चाहे बात की जाए अदानी टोटल गैस की या अदानी एंटरप्राइजेस की या अदानी ग्रीन की या अदानी ट्रांसमिशन की, इन सारे कंपनीज में एलआईसी ने फिर से अपना स्टेक बढ़ा दिया है। तो एलआईसी की काफी किरकिरी हो रही थी कि इन्होंने ADANI GROUP के शेयर्स में निवेश किया है, लेकिन आ, कोई फर्क नहीं पड़ा एलआईसी को, फिर से अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है। अदानी टोटल गैस में 5.96 से 6.02 कर लिया, अदानी एंटरप्राइजेज में 4.23 से 4.26 कर लिया, अदानी ग्रीन में बढ़ा लिया, अदानी ट्रांसमिशन में बढ़ा लिया। वही मामूली गिरावट ADANI PORTS में की है 9.14 से 9.12 का, तो ये बहुत मामूली गिरावट है। और अंबुजा सीमेंट में भी मामूली गिरावट, लेकिन ज्यादातर खरीदारी की है एलआईसी ने। तो अच्छी खबर है, रिटेल इन्वेस्टर्स लौट के आ रहे हैं, एलआईसी ने अपना स्टेक बढ़ा लिया। तो जिस तरह से हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट ने कोहराम मचाया था, एक पैनिक का माहौल क्रिएट किया था ADANI GROUP के शेयर्स में और लगातार लोअर सर्किट लग रहा था अदानी के शेयर्स में, तो वो अब थमता हुआ दिख रहा है। अदानी के शेयर्स रिकवर कर रहे हैं और ADANI PORTS के शेयर में भी रिकवरी देखने को मिली है।
तो हिंडनबर्ग रिसर्च का कोहराम अब खत्म होते नजर आ रहा है और सबसे पहला सपोर्ट कहां से देखने को मिला था? जीक्यूजी पार्टनर्स के द्वारा। ये अमेरिका की एक इन्वेस्टमेंट फर्म है और भारी भरकम निवेश किया था अदानी ग्रुप ऑफ कंपनीज में। सीईओ है राजीव जैन और 15,446 करोड़ रुपए का निवेश किया था अदानी ग्रुप के शेयर्स में जीक्यूजी पार्टनर्स ने। और ये निवेश कब हुआ? जब पूरे मार्केट में कोहराम था अदानी ग्रुप को लेकर, अदानी ग्रुप को सहारा देने के लिए कोई नहीं था, तब सहारा देखने को मिला जीक्यूजी पार्टनर्स से। और अदानी ग्रुप के चार कंपनीज में इन्होंने निवेश किया। और अगर बात की जाए तो अदानी इंटरप्राइजेस में, ADANI PORTS में, अदानी ग्रीन एनर्जी में और अदानी ट्रांसमिशन में। और अगर मैं ADANI PORTS की बात करूं तो आठ करोड़ छियासी लाख शेयर्स खरीदे गए और प्राइस था 596 का, तो काफी लोअर प्राइस पे खरीदा गया शेयर और तब खरीदा गया जब पूरे मार्केट में एक पैनिक का माहौल था। और राजीव जैन कह रहे हैं कि अदानी ग्रुप के शेयर्स मल्टी बैगर साबित हो सकते हैं अगले कुछ सालों में। वो कह रहे हैं कि उनके जो अदानी ग्रुप का जो कोल माइनिंग एसेट्स है या डेटा सेंटर्स है या मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट में मेजोरिटी स्टेक है, वो हेल्दी बिजनेस का साइन है। उन्होंने कहा कि एयरपोर्ट की कीमत ही कंपनी से ज्यादा हो सकती है, इसकी जमीन एशिया की सबसे महंगी रियल एस्टेट प्रॉपर्टीज में शामिल है। जैन ने कहा कि अदानी ग्रुप के बारे में हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट से उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो काफी अच्छी बातें कर रहे हैं जैन साहब अदानी ग्रुप को लेकर। और ADANI PORTS के शेयर में भी एक रिकवरी देखने को मिली। मैं आपको अब लेवल्स दिखाना चाहता हूं कि मुझे क्या लगता है ये शेयर किस रेंज में ट्रेड करेगा। तो पहले तो आप एक महीने का लोअर लेवल्स देखिए 593 का है और ये लेवल्स काफी इंपॉर्टेंट है 593 का, क्योंकि मुझे लगता है इस लेवल पे इस शेयर के लिए एक सपोर्ट है, 590 के आसपास इस शेयर के लिए सपोर्ट है। अगर इस सपोर्ट को ये शेयर तोड़ता है तो नीचे में ये शेयर 550 के रेंज में जा सकता है। ऊपर में ये शेयर सबसे पहले 715 तक जा सकता है। अगर 715 को तोड़ता है तो ये शेयर 750 के तरफ जा सकता है। ये मेरा असेसमेंट है। अगर मैं बताऊं तो 6 महीने की जब आप गिरावट का ग्राफ देखेंगे तो ये शेयर काफी नीचे चला गया था, 460 के रेंज में भी ये शेयर चला गया था, लेकिन अब मुझे लगता है उस तरह की गिरावट इस शेयर में देखने को नहीं मिलेगी। मुझे लगता है ये जो चैनल है, और मैं आपको ग्राफ में दिखाना चाहता हूं, ये जो चैनल है इसमें ये शेयर ट्रेड करेगा और इस चैनल का लोअर प्राइस है 590 का और अपर प्राइस है 715 का। ये दोनों लेवल्स को अगर ये शेयर तोड़ता है, नीचे में 590 के लेवल्स को तोड़ता है और ऊपर में 715 के लेवल्स को तोड़ता है, तो ये शेयर ऊपर में 750 के तरफ जा सकता है और नीचे में अगर 590 को तोड़ता है तो ये शेयर 550 के तरफ जा सकता है। तो पहला सपोर्ट दिखता है मुझे शेयर के लिए 590 रुपए पे, दूसरा सपोर्ट दिखता है 550 रुपए पे। ऊपर में ये शेयर 715 पर जा सकता है पहला टारगेट, दूसरा टारगेट है 750।